जय हिंद। इस वीडियो में देखेंगे कि वार्ड सचिव का सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, उसके लिए एज लिमिट क्या होता है, क्वालिफिकेशन क्या होता है और सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है। और दूसरा मैं आपको बता दूं कि वार्ड सचिव का एक्चुअल में वर्क क्या होता है, काम क्या होता है। और दूसरा मैं आपको नेक्स्ट और भी मैटर बता दूं कि अभी जो पटना में जो धरना कर रहे हैं सभी जो वार्ड सचिव जो थे अभी जो हैं उन लोग धरना ये कर रहे हैं कि हमें अस्थायी रूप से सब दिनों के लिए वार्ड सचिव के पद पे रहा दिया जाए, लेकिन ऐसा सरकार नहीं कर रही है। वो फिर से पाँच साल के अंदर में जैसे उन लोगों का आ, मतलब चुनाव होता है उसके अकॉर्डिंग चुनाव होने के बाद जो फिर से नए बनेंगे वार्ड सचिव उनको रखा जाएगा। और ये लोग जो सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, जो पाँच साल के अंदर रहे हैं वार्ड सचिव, उन लोगों को चाह रहे हैं कि हमें अस्थायी रूप से कर दिया जाए, लेकिन सरकार उन लोगों की बात मानना तैयार नहीं है। तो इस वीडियो में मेरा टॉपिक ये होने वाला है कि वार्ड सचिव को वर्क क्या होता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, ये सारी जानकारी आपके साथ क्लियर करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि वार्ड सचिव बनने के लिए आपको पास दसवीं की डिग्री प्राप्त होना चाहिए, मतलब मैट्रिक आपके पास पास होना आवश्यक है, तब आप वार्ड सचिव के लिए योग्य है। दूसरा, इसमें एज लिमिट आपका 18 प्लस होना चाहिए, कम से कम आपका 18 प्लस मतलब 18 से प्लस साल प्लस आपका उम्र है तब आप वार्ड सचिव के लिए योग्य है और उस वार्ड में आप हैं, उसका एक सदस्य के रूप में है तो आप इसके लिए योग्य है, उस वार्ड का हो इंसान, ठीक है। पहला दसवीं पास हो, दूसरा आपका मतलब कि एज आपका 18 प्लस होना चाहिए और तीसरा आपका उस वार्ड का हो, ठीक है। अब देखिए मैं आपको बता रहा हूं कि इसका वर्क क्या होता है। तो वार्ड सचिव का जो वर्क होता है ना, ये बहुत ही मेनली इसका वर्क होता है। जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि वार्ड सदस्य, एक वार्ड सदस्य होता है और एक आपका वार्ड सचिव होता है। तो वार्ड सदस्य का जो भी वर्क होता है, जो भी फंड आती है सरकार की तरफ से, जैसे नल जल योजना या कुछ भी आपका चापाकल से रिलेटेड आपका वर्क करवाना हो गया, तो कुछ भी सरकार की ओर से उनके अकाउंट में डायरेक्टली पैसा आता है सरकार की ओर से वार्ड सदस्य के अकाउंट में, ठीक है। तो उनका जो भी अकाउंट में पैसा आता है तो वो जो सचिव जो रहते हैं ना, वार्ड सदस्य के साथ जो सचिव रहते हैं, वो सचिव उनके देख रेख में वो देखते हैं अगर कहीं पे रोड पे वर्क हुआ है तो वो उसमें सा सीमेंट डाला गया है, क्या वो सही है, क्या वो गलत है, मतलब कि एक उनका इन्वेस्टिगेशन तौर पे और एक एडवाइस के तौर पे रखा जाता है। अगर कुछ वार्ड सदस्य गलत कर रहे हैं तो वो सही उसको बताएंगे, सही वे बताएंगे, अगर कुछ गलत किया जा रहा है वो सचिव बताएंगे। उसका मेनली यही वर्क होता है। अगर कोई भी सरकार के खाते से फंड आता है, कोई गलत वहां पे काम कर दे, जैसे वार्ड सदस्य कुछ गलत कर दिए, तो उसके अकॉर्डिंग वो बताएंगे कि भाई यहाँ पे ये सीमेंट आपका डालना पड़ेगा अगर आप रोड बनवा रहे हैं तो। अगर नल जल का काम हुआ तो ये ये मैटर, मतलब जितना भी हो गया उसको एडवाइस के तौर पे और रियल एक सामाजिक के तौर पे रखा जाता है, जो ऑलरेडी पहले आप जानते हैं कि उसका वर्क क्या होता है। दूसरा मैं आपको बता दूं कि अगर कोई भी फंड आता है तो जब तक कि वार्ड सचिव का सिग्नेचर नहीं होता है तब तक वार्ड सदस्य कुछ नहीं कर सकता है। अगर इन दोनों गलत काम करते हैं तो वार्ड सचिव भी जेल जा सकता है और वार्ड सदस्य भी जेल जा सकता है, ये दोनों जेल जा सकते हैं। अगर इनको इन्वेस्टिगेशन के तौर पे अगर आ, सरकार के ओर से जो आपका फंड आता है उसको गलत तरह से इसको मतलब यूज़ किया जाता है तो इसमें अगर इन्वेस्टिगेशन होगा तो दोनों इसमें फंसेंगे। तो सबसे पहले ये होगा कि अगर वार्ड सदस्य गलत तरीका से काम कर लिया तो गलत तरीका से तो वो काम कर ही नहीं सकता है। दूसरा नंबर की आपका वार्ड सचिव उसका सिग्नेचर करेगा, तो भाई सिग्नेचर तभी करेगा क्योंकि उसको एक सही के तौर पे रखा गया है, उसको एक इन्वेस्टिगेशन के तौर पे रखा गया। वार्ड सदस्य अगर कोई फंड आया उसके हिसाब से गलत काम करके निकल रहा है, जैसे पा रहा वैसे काम करवा दिया और वार्ड सचिव भी उस पर साइन कर दिया, मतलब कि इसमें दोनों फंसेंगे। और अगर वार्ड सदस्य कुछ गलत करना चाह रहा है उसके बाद वो सचिव को बोल रहा है कि मैं ये चीज़ करना चाहता हूँ, तो वो उसको लग रहा है कि मैं गलत करने जा रहा हूँ, तो उसके हिसाब से वो एडवाइस वहाँ पे करेगा, नहीं भाई आप तो ये गलत कर रहे हैं, तो वो वहाँ पे साइन नहीं करेगा। और जब तक कि वो साइन नहीं करेगा तब तक कि वार्ड सदस्य का कोई भी फंड से मतलब वैसा पैसा नहीं आएगा और ना ही वो कुछ काम करवा सकता है। वार्ड सचिव का बहुत ही इसमें मतलब एक अहम रोल होता है। तो इसमें ऑल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखिए और मेनली वर्क क्या होता है। अब मैं आपको बता रहा हूं जो आपका होता है सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, तो कि सचिव कैसे बनते हैं। तो भाई सचिव जो आपको बनते हैं वो वार्ड सभा के द्वारा सचिव बनाया जाता है। मतलब कि वार्ड सदस्य मतलब क्या, वार्ड सदस्य किसको बोला जाता है, मतलब कि वो वार्ड का कैंडिडेट हो, इंसान हो, और सदस्य मतलब जिसको इन, जो पब्लिक उस वार्ड में वोट दिए हैं उनको मतलब वोट देके जिताए हैं तो उसे वार्ड सदस्य बोला जाता है। मतलब कि वार्ड मतलब उस वार्ड का हो और सदस्य माने एक व्यक्ति, वार्ड सदस्य उसको बोला जाता है। अब भाई वार्ड सचिव की बात आई तो वार्ड सचिव का जो आपका आ, मतलब इसमें रखा जाता है, इसमें जो सिलेक्शन होता है वो वार्ड सभा के द्वारा होता है। तो वार्ड जो होता है वार्ड के कई लोग उसमें होते हैं, वार्ड के कई लोग होते हैं, उसे बोला जाता है वार्ड सभा बोला जाता है। तो वार्ड सभा के द्वारा इसे नियुक्त किया जाता है, सिलेक्शन मतलब दिया जाता है वार्ड सचिव को, इस टाइप से वार्ड सभा के द्वारा। तो अब देखिए बात आती है कि अभी जो भी मतलब पाँच साल जिनका हो गया है तो क्या सरकार उनको अस्थायी रूप से सब दिनों के लिए करने के लिए तैयार है? तो ऐसा कुछ भी सरकार की वेबसाइट पे नोटिस नहीं जारी किया गया है। जो जारी किया गया है नोटिस, वो नोटिस में बताया गया है कि जैसे पिछले साल आपका सिलेक्शन हुआ था उसके अकॉर्डिंग फिर से वो सिलेक्शन होगा। और आपका दूसरा ये भी है कि सभी अधिकारी के पास, सभी मतलब डीएम के पास ये नोटिस सरकार भी भेज दी है कि आपका ये दोबारा आपका फिर से होगा जिस टाइप से आपका चुनाव हुआ है वार्ड सचिव का, जैसे इस जगह पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैं नोटिस के माध्यम से आपको डिटेल्स में समझाता हूँ। जैसे इस जगह पे देख पा रहे हैं समाहरणालय दरभंगा के लिए है, ये आपका नोटिस जारी किया गया है, ठीक है। अब नोटिस जो जारी किया गया है इस जगह पे आप देख पा रहे हैं प्रेषक जिला पंचायत राज पदाधिकारी दरभंगा, ठीक है। ऐसे ही आपका सभी डिस्ट्रिक्ट में है, सेम आपका वही प्रोसेस जो आपका यहाँ फर्स्ट नंबर में सेकंड नंबर में शो किया जा रहा है। सेवा में सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी सह निर्वाची पदाधिकारी पा दरभंगा, ठीक है। मतलब कि ये दरभंगा के लिए स्पेशली ये नोटिस में बताया गया है वार्ड सचिव को लेकर। तो भाई जैसे दरभंगा के लिए बताया गया है मैंने डिस्ट्रिक्ट के लिए, वैसे ही आपका सभी ऑल डिस्ट्रिक्ट के लिए ऐसे ही आपका जस्ट सिलेक्शन प्रोसेस होगा। और जो भी मैटर इसमें जो आपका बताया जाएगा ना, वो आपका सभी वार्ड सचिव के लिए सेम होगा। जो यहाँ पे वार्ड सचिव को लेकर यहाँ पे पूरा नोटिस जारी किया गया है। सबसे पहले यहाँ पे देख पा रहे हैं सेकंड नंबर पे विषय में बिहार पंचायत आम निर्वाचन 2021 के घोषित निर्वाचन परिणाम के आलोक में 15 जनवरी 2022 तक वार्ड सचिव सहित वार्ड वार्ड सचिव सहित वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन पूर्ण किए जाने के संबंध में, ठीक है, 15 जनवरी तक, ठीक है। अब ये 15 जनवरी तक ये मैटर बोला जा रहा है कि आपका वार्ड सचिव के मतलब सिलेक्शन के तौर पे ये मैटर आपको बताया जा रहा है। अब देखिए आगे क्या है, अब यहाँ पे वही मैटर लिखा गया। अगर हम ये आपको नोटिस पूरा पढ़ के बताएंगे तो ये वीडियो बहुत ही लॉन्ग हो जाएगी, शायद आपका सात पेज में है। तो जो मेन मेन पॉइंट है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। हालांकि ये ऑलरेडी पहले मैं आपको डिटेल्स शेयर कर दिया हूँ। जो यहाँ पे शो किया जा रहा है निदेशक पंचायत राज विभाग बिहार पटना पत्रांक यहाँ पे बहत्तर सौ उन्नीस शो किया जा रहा है तेरह बारह दो हज़ार इक्कीस की डेट में। महाशय के बाद यहाँ पे ध्यानपूर्वक सुनेंगे। उपयुक्त विषय प्रासंगिक पत्र के संबंध में कहना है कि बिहार बिहार पंचायत आम निर्वाचन 2021 पूर्ण हो गया है, ठीक है, ये आप जान रहे हैं, तथा त्रिस्तरीय पंचायती राज निकायों का निर्वाचन परिणाम घोषित हो चुका है, ये सबको पता है। अब उसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं, विदित है कि बिहार वार्ड सभा तथा वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का कार्य संचालन नियमावली 2017 के अंतर्निहित प्रावधान के तहत वार्ड सचिव सहित वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का बिहार पंचायत आम निर्वाचन 2021 के घोषित परिणाम के आधार पर नए सिरे से गठन किया जाना है, ठीक है। ये आपको वार्ड सचिव के नए सिरे से आपको सिलेक्शन होगा, ये आपको मैटर को बोला जा रहा है। जो लोग धरना कर रहे हैं कि हमें अस्थायी रूप से कर दिया जाए, इसीलिए यहाँ पे साफ साफ जाहिर कर दिया जा रहा है कि आपको 2017 नियमावली के प्रावधान के अधीन आपका ये फिर से सिलेक्शन होगा। जो अब यहाँ पे सिलेक्शन का पूरा प्रोसेस नीचे में दिया गया है। तो भाई क्या है सिलेक्शन का पूरा डिटेल समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ के बाद देखते हैं, उक्त नियमावली के मुख्य प्रावधानों के तरफ आपका ध्यान आकृष्ट करना है कि जो कि निम्नवत है, ठीक है।
अब यहाँ निम्नवत है कि कौन कौन से प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा तब आप वार्ड सचिव के एक पद पे रह सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे शो जा रहा है नियम तीन और एक के तहत ग्राम पंचायत के प्रत्येक प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र या वार्ड के लिए अलग अलग वार्ड सभा होगी, ठीक है। मतलब जितना भी वार्ड है Bihar में वो सभी अलग अलग वार्ड सभा होगी, जो जो वार्ड है वो सभी वार्ड में वार्ड सभा होगी, ठीक है। वार्ड सभा मतलब उस व्यक्ति हो, माने उस उस वार्ड का व्यक्ति हो, बहुत सा व्यक्ति मिलेंगे तो वार्ड सभा हो गया, ठीक है। उस वार्ड के निर्वाचन नामावली में दर्ज सभी व्यक्तियों को संबंधित वार्ड सभा के सदस्य होंगे, ठीक है। मतलब उस वार्ड में है, नाम ऑलरेडी पहले है निर्वाचन में, तो वो उसी का मतलब वार्ड सभा होंगे, जो भी उसमें व्यक्ति होंगे उसी वार्ड का होंगे तभी वार्ड सभा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट नंबर पे शो की जा रहा है नियम तीन दो के तहत वार्ड सदस्य अधिनियम में विनिर्दिष्ट कृतियों का पालन करने के लिए समय समय पर वार्ड सभा की बैठक बुलाएगा, ठीक है, बैठक बुलाएगा समय समय में, किंतु किसी भी वार्ड सभा की दो बैठकों का अंतराल तीन महीने से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, तीन महीने से नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे शो की जा रहा है तीन नियम तीन तीन के तहत वार्ड सदस्य द्वारा वार्ड सभा का आयोजन नहीं कराए जाने की स्थिति में ग्राम पंचायत का मुखिया अथवा मुखिया द्वारा अधिकृत किए जाने पर उक्त ग्राम पंचायत का उप मुखिया बैठक का संयोजन तथा अध्यक्षता करेगा। मतलब कि यहाँ पे साफ साफ जाहिर किया जा रहा है कि वार्ड सभा का आयोजन नहीं कराए जाने की स्थिति में अगर वार्ड सदस्य जो आपके जीते हैं, अगर वो आपको नहीं वो सभा करवा रहे हैं या किसी दिक्कत है, परेशानी या कहीं जा चुके हैं, तो उसके बाद ये लोग कर सकते हैं। ग्राम पंचायत का मुखिया तथा मुखिया द्वारा अधिकृत किए जाने पर, अधिकृत मतलब अधिकार दिलाने के बाद उक्त ग्राम पंचायत का उप मुखिया बैठक का संयोजन तथा अध्यक्षता करेगा, ठीक है। अगर वार्ड सदस्य नहीं करेगा तो ग्राम पंचायत का मुखिया या मुखिया को अधिकृत करने पर उप मुखिया आपको ये बैठक की संयोजन का अध्यक्षता करेगा, ठीक है। अब देखिए तीन में जो नियम तीन चार के तहत वार्ड सभा अपने सदस्यों के बीच में एक व्यक्ति को वार्ड सभा के सचिव के रूप में कार्य करने के लिए हेतु चयनित करेगी, ठीक है। वही सचिव के बारे में बोला जा रहा है जिसकी शैक्षणिक योग्यता न्यूनतम दसवीं कक्षा उत्तीर्ण होगी। अध्यक्षता देखिए दसवीं कक्षा पास होना चाहिए, ऑलरेडी पहले मैं आपको बता दिया, ठीक है। अब उसके बाद अथवा ग्राम पंचायत ग्राम कचहरी के किसी पद धारक के परिवार के सदस्य को वार्ड सचिव के रूप में नहीं चुना जाएगा, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे ग्राम कचहरी के किसी पद धारक के परिवार के परिवार के सदस्य के वार्ड सभा वार्ड सभा सचिव के रूप में नहीं चुना जाएगा। मतलब कि अगर कोई पदधारक है, ऑलरेडी पहले गवर्नमेंट जॉब में है, तो उस जगह पे सदस्य के वार्ड सभा के सचिव के रूप में नहीं चुना जाएगा, ये ध्यान में आपको रखना है। वार्ड सभा सचिव का मुख्य दायित्व वार्ड सदस्य के निर्देशों के अधीन वार्ड सभा की बैठक हेतु सूचना निर्गत करना, बैठकों की कार्यवाही अभिलिखित करना तथा वार्ड सभा द्वारा द्वारा समय पर सौंपे गए अन्य दायित्वों का निर्वहन करना होगा। ये आपका वर्ग जो होता है सचिव के, उसके बारे में इस मैटर को लिखा गया है। अब यहाँ पे देख पा रहे हैं फोर्थ नंबर में, नियम चार में, नियम चार के तहत वार्ड सभा का बैठक स्थान, स्थान जो आपका होगा कहाँ पे होगा, पंचायत भवन में हो सकता है या तो पंचायत सरकारी भवन में कोई भी हो सकता है, और उसके बाद सामुदायिक भवन में हो सकता है, यही में आपका हो सकता है, या कोई अन्य अन्य सुविधाजनक सार्वजनिक स्थान हो, ठीक है, कोई भी अलग सुविधाजनक सार्वजनिक स्थान हो वहाँ पे हो सकता है। अब उसके बाद यहाँ पे सो गया है, यह किसी के निजी मकान या स्थान पर नहीं होगी, मतलब किसी के घर में या किसी के निजी स्थान पे नहीं होगा ये सिलेक्शन प्रोसेस। अब यहाँ पे देख पा रहे हैं नियम पाँच में, नियम पाँच में ये शो किया जा रहा है, नियम पाँच के तहत बैठक की नोटिस का प्रकाशन नियमावली की विहित रीति में कम से कम सात दिन पूर्व किया जाएगा, ठीक है। ये छठा में आप देख पा रहे हैं नियम छः के तहत वार्ड सभा के कुल सदस्यों में दसवें भाग या कम से कम पचास सदस्यों की उपस्थिति की किसी बैठक की गणपूर्ति होगी, ठीक है। यहाँ पे सदस्यों की संख्या सौ की जाए पचास होनी चाहिए। अब उसके बाद यहाँ पे सौ की जा रहा है नियम सात के वार्ड, नियम सात के तहत वार्ड सभा की प्रत्येक बैठक की अध्यक्षता संबंधी वार्ड सदस्य द्वारा की जाएगी, वार्ड सदस्य द्वारा की जाएगी, ठीक है। प्रत्येक बैठक की अध्यक्षता वार्ड सदस्य के द्वारा की जाए। अगर किसी के कारण वार्ड सदस्य बैठक नहीं आ सके तो वार्ड सभा की अध्यक्षता वार्ड सभा के किसी ऐसे सदस्य द्वारा की जाएगी जो बैठक की उपस्थिति में सदस्यों को बहुमत द्वारा प्रयोजनार्थ निर्वाचित किया जाए, ठीक है। मतलब अगर वार्ड सदस्य नहीं है तो उसके बाद जैसा होगा लोग उसको चूज करेंगे, उसके अनुसार वहाँ पे बैठक के लिए वो किया जाएगा। अब उसके बाद यहाँ पे मतलब नियम आपका मेनली बहुत सा है, ये यहाँ पे देख पा रहे हैं ये सात पेज में है। जो मेन मेन नियम था सेम आपका होगा, प्रोसेस जो आपका होगा सेम होगा जैसे आपका हुआ था उसी टाइप का होगा प्रोसेस। आपका स्थायी रूप से सचिव नहीं होगा, फिर से आपका होगा। ये भी ओमिक्रॉन को माहौल को देखते हुए आप ये आपका हो, हो ही जाएगा, क्योंकि अभी कोरोना को अभी टाइमिंग जो हिसाब से चल रहा है ये आपका बढ़ते जा रहा है कोरोना अभी देश में, तो ये आपका होगा। लेकिन नियम समझ गए क्या क्या नियम है, किस टाइप से प्रोसेस होगा, क्वालिफिकेशन क्या होगा, एज क्राइटेरिया क्या होगा, वो भी अब आप देख चुके हैं, ये नोटिस देख पा रहे हैं। बल्कि ये नोटिस का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा।
हाँ, उन लोगों का ये भी मैटर है कि जो अभी धरना कर रहे हैं पटना में जाके, तो उनका ये भी चीज़ है कि जो पाँच साल तक कार्यकाल किए, अपना समय उसमें बिताएं वार्ड सचिव के तौर पे, तो उनका ना तो सरकार की तरफ से लाभ मिला है और ना ये ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से तो मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, लेकिन कई लोग जो सचिव हैं उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। ये वाला मैटर जो पाँच साल तक रहे हैं उनका कुछ लाभ अभी तक नहीं मिला है। बाकी सिलेक्शन प्रोसेस आपका वही होगा, आप कैसे बनता है, कैसे वार्ड सचिव बनते हैं वो भी समझ गए, एज लिमिट क्या होता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, क्वालिफिकेशन क्या होता है वो भी समझ गए, और मुख्य वार्ड सचिव का वर्क क्या होता है वो भी आप समझ गए। भाई सिंपल सा फंडा है कि अगर आप अच्छा वर्क करिएगा पाँच साल में तो दोबारा आपको जनता आपको चूज करेगी, और अगर अच्छा नहीं काम करिएगा तो जाहिर सी बात है आपको रिजेक्ट करके कोई अच्छा वार्ड सचिव का मतलब नियुक्त करेगी, और ये होना भी चाहिए, ये सभी जगह पे होना चाहिए। फिर हम नेक्स्ट क्लास मिलेंगे ऐसी खबरों के साथ। जय हिंद।